Hello everyone, welcome to the Learning Platter CS. In this video, we are going to discuss how to find out determinant of a matrix. So let's start with it. देखिए डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स को हम कैसे डिनोट करते हैं? इस तरह से डिनोट करते हैं जहाँ पे हमारे पास वर्टिकल बार्स हैं एंड then हमारा जो मैट्रिक्स का नेम है वो है। ठीक है, अगर ए कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है तो determinant of A of A को हम कैसे डिनोट करते हैं? इस तरह से डिनोट करते हैं। ठीक है, चलिए अब देखते हैं कैसे इसे कैलकुलेट करना है। तो देखिए डिटर्मिनेंट अगर हमें कैलकुलेट करना है, कोई भी हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स है ऑफ ऑर्डर वन, ठीक है, डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर वन क्या रहेगा? देखिए यहाँ पे ए वन वन है, सिर्फ मैट्रिक्स में एक ही सिंगल एलिमेंट है, वन बाय वन ऑर्डर है तो सिंगल ही एलिमेंट है, तो उसका जो डिटर्मिनेंट होगा वो क्या होगा? खुद वही जो एलिमेंट है। ठीक है, तो देखिए अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट हमें थ्री का कैलकुलेट करना है तो थ्री ही उसका क्या रहेगा? डिटर्मिनेंट रहेगा, और माइनस फाइव अगर हमारा एलिमेंट है उसका डिटर्मिनेंट माइनस फाइव ही रहेगा और जीरो का डिटर्मिनेंट जीरो ही रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास आता है डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर टू। अगर हमारे पास टू बाय टू का मैट्रिक्स है, ठीक है, हमें यहाँ पे मैट्रिक्स जो है वो स्क्वायर ही दिया होगा, स्क्वायर मैट्रिक्स अवेलेबल होगा हमारे पास। तो अब यहाँ पे हमें जब टू बाय टू मैट्रिक्स का क्या निकालना है, डिटर्मिनेंट, तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे डिटर्मिनेंट क्या होगा? देखिए यहाँ पे हमारे पास फोर एलिमेंट्स हैं, A one one, A one two, A two one, A two two. ठीक है, फोर एलिमेंट्स हैं हमारे पास मैट्रिक्स में। हमने क्या करना है, ये जो हमारा मैट्रिक्स एंट्री है ए वन वन, इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, ए टू टू के साथ, और उसे आप लिख लेंगे। देन उसमें से सब्ट्रैक्ट क्या कर देना है, A two one multiplied by A one two. ठीक है, इन दोनों एलिमेंट्स को क्या करना है, मल्टीप्लाई करके इस वाले मल्टीप्लीकेशन में से क्या कर देना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपके पास एक मैट्रिक्स है ए, जिसमें आपके पास ये एलिमेंट्स है one one, A one two, A two one and two two. अब डिटर्मिनेंट ए ऑफ ए कैसे कैलकुलेट हो जाएगा हमारे पास, A one one multiplied by A two two, इसका पेयर बन गया। एंड देन क्या सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, A two one A one two multiplied by A two one. ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या कर देंगे, इस वाले में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ठीक है, तो ये आपके पास डिटर्मिनेंट आ जाएगा टू बाय टू मैट्रिक्स का। तो चलिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हमारे पास एलिमेंट्स हैं three, four, nine and minus seven. ठीक है, टू बाय टू का मैट्रिक्स है, इसमें देखिए कैसे डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करना है हमने। थ्री को किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, माइनस सेवन के साथ, तो हमारे पास क्या आ गया, minus twenty one. And then nine और फोर को हमने मल्टीप्लाई करना है और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो देखिए माइनस थर्टी सिक्स आ गया, तो क्या आ गया हमारे पास, माइनस फिफ्टी सेवन। ठीक है, इसका हमारे पास क्या आ जाएगा डिटर्मिनेंट, माइनस फिफ्टी सेवन।
इसी तरह से ये एग्जाम्पल है हमारे पास, यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस फाइव और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आया, माइनस फाइव आया। देन हम सब्ट्रैक्ट करेंगे minus three into mine two, तो आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या बना, minus five plus six that is one. ठीक है, तो यहाँ पे इसका डिटर्मिनेंट, इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या आ गया हमारे पास, वन आ गया। तो देखिए इस, हमें इसी तरह से सॉल्व करना है, मैट्रिक्स गिवन है, इसी का सॉल्यूशन है ये। तो देखिए थ्री मल्टीप्लाइड बाय सेवन किया, माइनस सेवन किया, माइनस ट्वेंटी वन आया, देन नाइन इंटू फोर किया, थर्टी सिक्स आ गया, तो उससे सॉल्व करके हमारे पास क्या आ गया, माइनस फिफ्टी सेवन। एंड इसी तरह से इस मैट्रिक्स के लिए करेंगे हम, तो ये क्या आया, minus five and this is minus minus plus six is equals to one. ठीक है, तो ये आपका था टू बाय टू ऑर्डर के लिए। ठीक है, जिसका ऑर्डर क्या है, two by two square matrix of order two, उसका डिटर्मिनेंट इस तरह से हम कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, लेकिन अगर आपका ऑर्डर जो है स्क्वायर मैट्रिक्स का वो ग्रेटर देन टू है, दैट मीन्स अगर थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स है या फोर बाय फोर का मैट्रिक्स है, तो हम इस तरह से कैलकुलेट नहीं कर सकते। ठीक है, डायरेक्टली हम जैसे अभी कैलकुलेट कर रहे थे वैसे नहीं करेंगे, उसमें हमें ज़रूरत रहेगी minors and cofactors calculate करने की। ठीक है, तो हम क्या फाइंड आउट करेंगे, उससे पहले minors and cofactors find out करेंगे, देन हम फाइंड आउट करते हैं डिटर्मिनेंट, देन हम क्या फाइंड आउट करेंगे, डिटर्मिनेंट। तो अभी अगर हमें थ्री बाय थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स गिवन है, ठीक है, थ्री बाय थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स गिवन है, तो हम क्या कैलकुलेट करेंगे, देखिए माइनर्स एंड को फैक्टर्स। चलिए, तो फिर माइनर हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए किसी भी एलिमेंट के लिए अगर हमने माइनर कैलकुलेट करना है ए वन वन का या ए वन टू का या हमें कैलकुलेट करना है ए थ्री थ्री का, तो हमने सबसे पहला काम तो क्या करना है, जिस भी एलिमेंट के लिए आप माइनर कैलकुलेट करना चाहते हैं उस वो जिस भी कॉलम और रो में है उस रो और कॉलम को आपने कट कर देना है। ठीक है, उस रो और कॉलम को क्या कर देना है, डिलीट कर देना है, और जो बाकी के एलिमेंट्स बचे हैं उन एलिमेंट्स का जिस तरह से हम डिटर्मिनेंट कैलकुलेट पहले कर रहे थे उसी तरह से हम यहाँ पे क्या कैलकुलेट करें, माइनर कैलकुलेट करें वाइल कैलकुलेटिंग डिटर्मिनेंट। ठीक है, तो इस टू बाय टू मैट्रिक्स बच जाएगी। थ्री बाय थ्री में से अब हमारे पास अगर हमने ये रो और ये कॉलम डिलीट कर दिया तो हमारे पास क्या क्या मैट्रिक्स बच गई, टू बाय टू मैट्रिक्स बच गई। अब इस टू बाय टू मैट्रिक्स की हेल्प से हम क्या करेंगे, इसका इस वाले मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे, तो वो माइनर किसका होगा, ए वन वन का होगा। ठीक है, वो माइनर किसका होगा, ए वन वन का होगा। तो देखिए A two two multiplied by A three three minus A two three multiplied by A three two, ये किसका माइनर हो जाएगा, ए वन वन का। इसी तरह से अगर हमें माइनर कैलकुलेट करना है ए वन टू के लिए तो हम क्या करेंगे, जिस रो में है उस रो को भी डिलीट कर देंगे और जिस कॉलम में है उस कॉलम को भी डिलीट कर देंगे।
देन हमारे पास क्या बचेगा? A two one A three three A three one A two three ठीक है, ये वाले फोर एलिमेंट्स बचे। उस, इन्हें उसी तरह से सॉल्व करेंगे। ए टू वन को मल्टीप्लाई करेंगे ए थ्री थ्री के साथ देन डिडक्ट कर देंगे A two three multiplied by A three one तो आपके पास क्या कैलकुलेट होकर आ जाएगा? ए वन टू का Minor. ठीक है, इसी तरह से आपने कैलकुलेशन करना है। तो देखिए, अभी एक क्वेश्चन देखते हैं, इसमें हमें क्या कैलकुलेट करना है? हमें कैलकुलेट करना है minors of A three two and A two two. ठीक है, कई बार हमारे से एग्जाम में सिर्फ Minor भी पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे सॉल्व। ए थ्री टू कौन सा एलिमेंट होगा? देखिए ये क्या है, first row and first column. तो यहाँ पे क्या third row second column, three means third row, two means second column. First subscript जो होता है वो रो को डिपिक्ट करता है। तो third row and second column, that means this element. ठीक है, ये वाला एलिमेंट है। अब इस वाले एलिमेंट का Minor कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस वाले कॉलम को डिलीट कर देंगे एंड इस वाले रो को डिलीट कर देंगे। ठीक है, और ये क्या कैलकुलेट हो जाएगा, इस वाला, इसका ए थ्री टू का minor seven multiplied by four that is twenty eight, then three multiplied by nine that is twenty seven. उसमें से वो डिडक्ट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ गया, वन आ गया। ठीक है, तो Minor क्या आ जाएगा, देखिए थ्री टू का क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। Twenty eight minus twenty seven is equals to one. अब इसी तरह से हम क्या करेंगे, Minor कैलकुलेट करेंगे ए टू टू का। तो जब आप ए टू टू का कैलकुलेट करेंगे तो देखिए ये वाला एलिमेंट है ए टू टू, तो हमने इस वाले कॉलम को डिलीट कर दिया, इस रो को डिलीट कर दिया। देन हमारे पास क्या बचा, seven nine six one, seven nine six one. अब जब हम इस पे, इसके ऊपर डिटर्मिनेंट इस वाले इन एलिमेंट्स का कैलकुलेट कर रहे हैं, वो क्या आ जाएगा, Minor आ जाएगा हमारे पास ए टू टू का। ठीक है, तो ये क्या आया, seven minus fifty four that is minus forty seven. ठीक है, तो ये क्या आ गया आपके पास, Minor आ गया। ठीक है, ये इस तरह से हम क्या कैलकुलेट करेंगे, Minor कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, क्या कैलकुलेट करेंगे हम, माइनर्स इस तरह से कैलकुलेट करते हैं हम, जिसमें जिस भी एलिमेंट का हमने Minor कैलकुलेट करना है उस जो जिस भी रो और कॉलम में वो एलिमेंट है उसको क्या कर देंगे, डिलीट कर देंगे। अगर थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स है तो सिंपली हमारे पास फिर क्या बच जाएगा, टू बाय टू का मैट्रिक्स आ जाएगा और उसे सॉल्व करके हम फाइंड आउट कर लेंगे minor for that particular element. अब देखिए Minor हमने देख लिया, अब सेकंड क्या चीज बचती है, cofactor. ठीक है, इसी में हमें डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करने से पहले क्या कैलकुलेट करना है, cofactors कैलकुलेट करने हैं। ठीक है, तो देखिए cofactors कैसे हमारे पास आएंगे।
हमने सभी एलिमेंट्स के लिए क्या करने हैं, माइनर्स कैलकुलेट कर लेने हैं, ठीक है। ये हमारे पास हैं सभी एलिमेंट्स हैं, इनके लिए आपने क्या करने हैं, माइनर्स कैलकुलेट कर लेने हैं सभी एलिमेंट्स के लिए, ठीक है। तो इन उसके बाद आपने cofactors कैसे फाइंड आउट करने हैं, देखिए cofactors क्या है, cofactor is equals to minor of that particular element. अगर आई प्लस जे क्या है, इवन है, तो देखिए I I one plus one यहाँ पे क्या है, इवन है, वन प्लस वन क्या आता है, टू आता है, यहाँ पे वन प्लस टू क्या आएगा, थ्री आएगा, that means ये ऑड है। वन प्लस थ्री क्या आएगा, फोर आएगा, that means even है, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास क्या रहता है, जो भी आपके एम आई जेज आए हैं, जो भी हमारे एम आई जेज आए हैं, that means M one one, M one two, M one three, then M two one, M two two, M two three and M three one, M three two and M three three, ठीक है। ये हमारे क्या आए हैं, माइनर्स आ गए, ठीक है। ये सब क्या आ गए आपके, माइनर्स आ गए। माइनर्स आप कैलकुलेट कर लेंगे, जैसे हमने देखा अगर दिया हुआ है तो इसको और इसको डिलीट किया, ए वन वन का माइनर आ गया, इसकी कैलकुलेशन का डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करने के बाद। इसी तरह से वन टू का माइनर आ जाएगा, इनको डिलीट किया, इन वाले एलिमेंट्स की हेल्प से एम वन टू आ गया, देन एम वन थ्री आ गया, इन एलिमेंट्स को डिलीट करके इसकी हेल्प से एम वन थ्री आ गया, ठीक है। इसी तरह से आप सभी के लिए एम वाली वैल्यूज कैलकुलेट कर सकते हैं, माइनस कैलकुलेट कर सकते हैं। देन आपने क्या करना है, इसके साथ प्लस और माइनस क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है बेसिकली, ठीक है। माइनस एम आई जे होगा या वो पॉजिटिव ही रहेगा, किस कंडीशन के बेस पर, देखिए अगर आई प्लस जे इवन है या ऑड है, ये चीज आपने चेक करनी है। तो यहाँ पे आप हर एक के लिए कैलकुलेट भी कर सकते हैं अगर करना चाहें, अदरवाइज देखिए ये क्या रहता है, प्लस रहेगा, देन ये क्या रहेगा माइनस, देन ये वाला एलिमेंट क्या रहता है प्लस, देन ये वाला रहेगा minus, then this is plus, this minus plus and then it will be minus and plus, ठीक है। ये आपका plus minus plus minus plus minus plus minus और प्लस, ये चीज आपने क्या करनी है, ये वाले सिंबल्स क्या करने हैं, आपने साइंस यूज करने हैं, ठीक है। आप इसको ट्राई भी करके देख सकते हैं। आई प्लस जे आपका क्या रहेगा, अगर इवन रहेगा तो देखिए यहाँ पे इवन है, वन प्लस थ्री इवन है, टू प्लस टू इवन है, थ्री प्लस वन इवन है, थ्री प्लस थ्री इवन है, तो वहां वहां हमने क्या लगा दिया, प्लस लगा दिया। और माइनस कहाँ कर देंगे एम आई जे को, जहां पर भी आई प्लस जे क्या है, ऑड है। यहाँ पे देखिए वन प्लस थ्री क्या है, वन प्लस टू क्या है, थ्री जो ऑड है, टू प्लस वन भी ऑड है, ठीक है। तो plus minus plus minus plus minus plus कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएंगे, सभी को फैक्टर्स आ जाएंगे। माइनस ऑलरेडी कैलकुलेट कर ली हैं और को फैक्टर हमें किसी भी एलिमेंट का पूछा जाता है तो हमने क्या करना है, माइनर कैलकुलेट कर देना है एंड देन सिंबल जो है वो इसके अकॉर्डिंग हमने पुट कर देना है, साथ में ऐड कर देना है और हमारे पास सभी को फैक्टर्स आ जाएंगे।
ठीक है? तो देखिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे थ्री बाय थ्री ऑर्डर का, ठीक है ना। थ्री बाय थ्री ऑर्डर का हमारा मैट्रिक्स है, दैट मीन्स थ्री ऑर्डर का क्या है, डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करना है हम। तो देखिए इस केस में हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए आपके पास थ्री बाय थ्री ऑर्डर का क्या दिया हुआ है, एक मैट्रिक्स दिया हुआ है। देन इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे हम जर्नल सेंस में देख रहे हैं, फिर एक फॉर्मूला देख रहे हैं, देन उसका एक एग्जाम्पल देखेंगे जिससे और क्लियर हो जाएगी चीज़। तो देखिए यहाँ पे आपने क्या किया, ये डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करें हम, थ्री बाय थ्री ऑर्डर का क्या है, मैट्रिक्स है। अब इसके लिए आपने क्या करना है, ए वन वन, यहाँ पे आप किसी भी रो को ले सकते हैं और किसी भी कॉलम को ले सकते हैं, ठीक है। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि फर्स्ट ही रो को लेना है, किसी से भी, किसी भी रो की हेल्प से या किसी भी कॉलम की हेल्प से आप डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे तो वो सेम ही आएगा, ठीक है। हर मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है वो यूनिक होता है, कभी भी वो अलग अलग नहीं आ सकते, अलग अलग अगर हम रो कॉलम यूज कर रहे हैं, ठीक है। यूनिक ही होता है, सिंगल ही डिटर्मिनेंट रहता है हर मैट्रिक्स का। तो किसी भी रो से आप कैलकुलेट कर लें या किसी भी कॉलम से आप कैलकुलेट कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे हम फर्स्ट कॉल रो की हेल्प से कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं, A one one, A one two है हमारे पास और ए वन थ्री है, ठीक है। तो ए वन वन हमने कैलकुलेट चाहिए हमें वैल्यू और साथ में हमें सी वन वन चाहिए, ए वन टू चाहिए और सी वन टू चाहिए, ए वन थ्री चाहिए और सी वन थ्री चाहिए, ठीक है। तो देखिए जब आप यूज कर रहे हैं A one one, A one two और ए वन थ्री, तो C one one, C one two और सी वन थ्री आपको क्या है चाहिए, cofactors इन्हीं एलिमेंट्स के चाहिए। अगर आप सेकंड रो यूज करेंगे तो आपको सेकंड वाले ही एलिमेंट्स चाहिए होंगे और उन्हीं के ही cofactors चाहिए होंगे। थर्ड रो आप यूज करेंगे तो थर्ड ही एलिमेंट्स चाहिए होंगे, थर्ड रो के एलिमेंट्स एंड थर्ड रो के इन्हीं एलिमेंट्स के क्या चाहिए होंगे, cofactors चाहिए होंगे, ठीक है। तो देखिए आपने क्या करना क्या है, A one one multiplied by C one one, जिस एलिमेंट को ले रहे हैं उसी का cofactor plus A one two उसी का cofactor plus A one three and उसी का को फैक्टर, और ये आपके पास आ जाएगा determinant three by three matrix का, ठीक है। अब आपकी मर्जी है, आप चाहे फर्स्ट रो लें, सेकंड लें, थर्ड लें। अगर आप सेकंड रो लेंगे तो आप कैसे लिखेंगे, A two two, sorry A two one multiplied by C two one, then plus A two two and then C two two plus A two three and then C two three, ठीक है। इससे आ जाएगा आपके पास। और अब देखिए यहाँ पे A C one one, C one two और सी वन थ्री में अगर हम फर्स्ट वाली रो को यूज करके डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करें हैं तो सी वन वन में अगर हम देखते हैं, हमें अल्टीमेटली कैलकुलेट क्या करने हैं, अभी माइनस कैलकुलेट करेंगे हम, ठीक है। माइनस से इसे क्या कर रहे हैं, रिप्लेस कर दे रहे हैं, ठीक है। तो माइनस से रिप्लेस कर भी सकते हैं और चाहे आप सीधा वैल्यूज पुट कर सकते हैं एक दो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके, ठीक है। तो यहाँ पे अभी सी वन वन क्या है, देखिए इवन है, तो एम वन वन आपका पॉजिटिव ही रहेगा, नो चेंज।
अभी यहाँ पे सी वन थ्री टू आप देख पा रहे हैं थ्री आ रहा है ऐड करके तो इट मीन्स यहाँ पे नेगेटिव साइन जो माइनस साइन है वो साथ में ऐड हो जाएगा। And then C one three ये भी क्या है इवन है तो नो चेंज ठीक है, कोई भी चेंज नहीं आएगा Minor as it is use होगा। Mine cofactor basically C one two क्या होता है minus of M one two और अगर हम सी वन वन लें तो सी वन वन क्या होगा एम वन वन ठीक है, क्योंकि ये इवन है तो ये जो जो भी एम वन वन की वैल्यू आएगी वही क्या बन जाएगी सी वन वन की वैल्यू बन जाएगी। लेकिन अगर ये ऑड होगा तो जो इसका माइनस साइन होगा माइनस के साथ ऐड करके वो क्या बन जाएगा को फैक्टर बन जाएगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आपका इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए अब हमने ये चीज़ फाइंड आउट कर ली, ये चीज़ को यूज़ करो चाहे आप डायरेक्टली इस चीज़ को यूज़ करें, सीधा ही सी वन टू की वैल्यू लिख दे रहे हैं माइनस एम वन टू लिख के, ठीक है, कुछ भी कर सकते हैं। तो देखिए हम चाहे फ़र्स्ट रो कैलकुलेट के हेल्प से कैलकुलेट करें और चाहे ही हम फ़र्स्ट कॉलम की हेल्प से करें, हमारे पास रिजल्ट क्या आने वाला है, सेम ही आने वाला है। तो देखिए अब इस क्वेश्चन के लिए हम कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे हमें दिया हुआ है one minus three four zero two five minus two six three. अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, इसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है। तो देखिए फ़र्स्ट रो की हेल्प से हम फ़र्स्ट रो को आर्बिट्रेरीली चूज कर रहे हैं, ठीक है, रैंडमली उसको चूज किया हमने। देन क्या है हमारे पास, ये है, एंड देन हम क्या करेंगे, वन को एज इट इज लिखा एंड देन ये वाले एलिमेंट्स को डिलीट कर दिया और इस वाले का डिटर्मिनेंट एज इट इज लिख लिया। देन हमने क्या किया, माइनस थ्री लिखा एंड देन माइनस वन साथ में क्यों लिखा है, अभी हम माइनर कैलकुलेट करें और को फैक्टर इसका क्या होगा, माइनस वन साथ में जुड़ जाएगा, उसको लिया एंड देन ये वाले एलिमेंट्स ले लिए, इसका डिटर्मिनेंट आ गया। उसके बाद प्लस फोर किया और उस वाले एलिमेंट का क्या किया, इनको डिलीट कर दिया और two zero two minus two six आ गया। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसका डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करना है टू बाय टू के, और ये वाले एलिमेंट्स तो आपके पास सही है, उन्हें क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे जो भी कैलकुलेट करके आएगा, एंड देन आपके पास क्या आ गया, डिटर्मिनेंट आ गया थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स का। चाहे तो हमने यहाँ पे किया फ़र्स्ट रो से, चाहे ही हमने किया फ़र्स्ट कॉलम से, तो देखिए ट्वेंटी टू ही आएगा, सेम आएगा। So it's up to you कि आप कौन सा चूज करना चाहते हैं, किसके थ्रू करना चाहते हैं। ठीक है, फर्स्ट रो से ही जनरली कर देते हैं, लेकिन फिर भी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किससे करना चाहते हैं सॉल्व। ठीक है, तो देखिए इसी तरह से अगर फोर बाय फोर का आ जाता है तो उस केस में आप क्या करेंगे, उसी तरह से यहाँ पे हमने फॉर्मूला लिख लिया A one one C one one, A one two C one two, A one three C one three and A four one four C one four. ठीक है, अब फर्दर क्या करते हैं, इन्हें डिलीट करते हैं। तो जब ये आ गया हमारे पास तो फिर क्या करेंगे आप, फर्दर क्या करते हैं, इसको कैलकुलेशन रहता है, ठीक है? इसको अब थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, इसमें फर्दर हम क्या करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है? इसका डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया, ठीक है? इस वाले क्वेश्चन में हमने किया है, देखिए इस वाले क्वेश्चन में हमने इसका डिटर्मिनेंट कैलकुलेट किया तो वो ये पूरा प्रोसेस क्या रहेगा, फोर बाय फोर में थ्री टाइम्स रिपीट होगा, ठीक है? यही प्रोसेस फोर बाय फोर में थ्री टाइम्स आगे फर्दर रिपीट होगा, ठीक है? तो उससे हमारे पास क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है? तो फोर बाय फोर जनरली नहीं पूछा जाता है, तो ये तो एक प्रोसेस है कि हाँ अगर आता है तो उसी तरह से हमने करना है कि फोर बाय फोर में भी पहले थ्री बाय थ्री कैलकुलेट होगा, फिर थ्री बाय थ्री में से टू बाय टू कैलकुलेट होंगे और फिर आपका फर्दर सॉल्व हो जाएगा। तो देखिए ये हमने ऑलरेडी देख लिया है कि अगर हमारा यहाँ पे साइन रहता है प्लस माइनस कैलकुलेशन में, ठीक है, तो ये plus minus plus minus plus minus plus इस तरह से हम क्या करते हैं, यूज कर लेते हैं। और देखिए अगर आपका प्रोडक्ट रहता है दो मैट्रिसेस के डिटर्मिनेंट्स का, तो वो क्या होता है, अलग अलग से आप डिटर्मिनेंट्स कैलकुलेट करिए दो मैट्रिक्स का, और या आप कैलकुलेट कर उनका प्रोडक्ट कैलकुलेट करके डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करें तो वो हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। चाहे तो प्रोडक्ट कैलकुलेट कर लें फिर डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करें, या डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करके उनका प्रोडक्ट ले लें, तो हमेशा क्या रहेगा, वो इक्वल ही रहेगा। अब यहाँ पे हम एक क्वेश्चन में क्या कर रहे हैं कि ए और बी हमने ले लिया और वेरीफाई कर रहे हैं ए बी का determinant and determinant of A multiplied by determinant of B क्या है, इक्वल है। तो देखिए ए बी कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट ले रहे हैं। तो दो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट लेने के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, सबसे पहले ऑर्डर चेक करना है, तो ये भी टू बाय टू है, ये भी टू बाय टू है, so we can go ahead. तो देखिए यहाँ पे आप थ्री मल्टीप्लाइड बाय टू करेंगे and then plus zero multiplied by one क्या आ गया, सिक्स आ गया। Three multiplied by six eighteen, zero multiplied by four zero, so this is eighteen. Four into two eight, one into one nine, eight plus one nine, four into two four six twenty four and one into four four, that is twenty eight. Twenty four plus eight is twenty eight, ठीक है। अब इसका क्या किया, डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कर लिया, six multiplied by twenty eight minus nine multiplied by eighteen, six आ गया। एंड देखिए अलग अलग से अगर हम इंडिविजुअली इनका कैलकुलेट करें, ए का डिटर्मिनेंट एंड बी का डिटर्मिनेंट, वो क्या आएगा आपके पास, ए का डिटर्मिनेंट आ गया three three minus zero three and eight minus six two, तो इनको मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया, सिक्स आ गया। सो वी कैन से कि डिटर्मिनेंट अगर हम प्रोडक्ट का कैलकुलेट करें या इंडिविजुअली कैलकुलेट करके प्रोडक्ट करें तो वो हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। सो आई होप कि आपको डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कैसे करना है, अगर टू बाय टू मैट्रिक्स है या थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, ये समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। And don't forget to subscribe the channel and thank you so much, stay connected.